Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Today we discuss about Crushing test. Crushing test आज हम लोग डिस्कस करेंगे Crushing Test के बारे में, जो कि transportation engineering में एग्रीगेट पर किया जाने वाला एक टेस्ट है। और इस Crushing Test का हम लोग जो यूटिलाइज करते हैं रोड कंस्ट्रक्शन में करते हैं। ठीक है, तो कौन सा एग्रीगेट रोड कंस्ट्रक्शन के लिए यूजेबल है या फिर, अ, कौन क्या उसकी प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, तो उसके लिए हम लोग एग्रीगेट पर, अ, टोटल चार पांच तरह के टेस्ट करते हैं। Crushing test, impact test, abrasion test, soundness test, ये सभी तरह का टेस्ट जो होता है एग्रीगेट पर हम लोग करते हैं। ठीक है, तो उसमें आज पहला हम लोग डिस्कस करेंगे Crushing Test के बारे में। Crushing Test जो होता है ये, अ, स्ट्रेंथ को चेक करने के लिए होता है, जिसमें, अ, थर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अगर आप सरफेस के कंस्ट्रक्शन के लिए यूज करने वाले हैं एग्रीगेट को, और फोर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अगर आप बेस लेयर का कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं रोड लेयर के लिए, तब इसके केस के लिए। ठीक है, तो ये दो डेटा आता है, तो not greater than thirty percent for surface layer and not greater than forty five percent for base layer. ठीक है, तो एक एग्रीगेट का सैंपल लेंगे, उस पर हम लोग चेक करेंगे। तो अभी ये जो देख रहे हैं ये हमारा ये ट्रांसपोर्टेशन लैब है, अ, जिसमें हम लोग ये परफॉर्म करने वाले हैं, अ, एग्रीगेट का टेस्ट के लिए। तो सबसे पहले इस ट्रांसपोर्टेशन लैब में हम लोग एग्रीगेट को लेके आएंगे फील्ड से। एग्रीगेट को जब हम ले आएंगे तो उस समय जितना हमें ज़रूरत होगा उतना एग्रीगेट को वहाँ से उठा करके ले आएंगे। ठीक है, एग्रीगेट को कैरी करने के बाद लैब में लेके आएंगे इसे। उसके बाद हम लोग इसको सीविंग करते हैं। सीविंग करेंगे तो ध्यान रखना होगा कि सीव का जो साइज होगा वो ट्वेंटी एम एम से पास करना चाहिए एक एग्रीगेट को। ठीक है, और वहाँ से जब आपका सीव से ये पास कर जाता है तब, अ, required amount, required amount of हमें एग्रीगेट चाहिए होगा, क्योंकि इसको मोल्ड में फिल करना होता है। ठीक है, तो इस तरह से इसको सीव करने के बाद बचा हुआ एग्रीगेट को हम लोग वापस हटा देते हैं और जितना रिक्वायर्ड अमाउंट है ये हमारे पास में मोल्ड है, इस मोल्ड में इसको हम लोग प्लेस करेंगे। लेकिन प्लेस करने का एक तरीका होता है, मोल्ड में इस तरह से प्लेस नहीं करते हैं, इसको तीन लेयर में हम लोग प्लेस करेंगे। देखिए अभी इसे को इकट्ठा कर रहे हैं। इसके बाद this is the correct method to placing aggregate. twenty five प्रत्येक लेयर में पच्चीस, पच्चीस बार टेम्परिंग रॉड से इसको हम लोग यूज करेंगे। ठीक है, ये जब एक लेयर जब फिल हो जाता है फिर अगला लेयर उसमें हम लोग प्लेस करेंगे। एग्रीगेट को पहले ही सेव करके इस अमाउंट में रख लेना होता है ताकि बार-बार आपको सेविंग ना करना पड़े, इसमें टाइम कंज्यूम होता है। ठीक है, तो जब इसको हम लोग सेविंग कर लिए, सेविंग करने के बाद फिर से इसको प्लेस किए और फिर से दूसरे लेयर के लिए हम लोग टेम्परिंग रॉड का यूज करेंगे। ट्वेंटी फाइव टाइम्स फिर से उस टेम्परिंग रॉड से इसको हम लोग टेम्पर करेंगे ताकि उसमें कोई वॉइड्स ना रहे और कोशिश करेंगे मैक्सिमम एग्रीगेट उसमें आ जाए उस मोल्ड में। तो इसको जब फिल कर लेते हैं, देखिए फिर से इसमें हम लोग टेम्परिंग करें।
जब इसको फिल कर लेते हैं, फाइनल जब फिल कर लेते हैं तो फाइनली फिल करने के साथ में इसको हम लोग जितना हो सकता है एग्रीगेट ऊपर से इसको हम लोग रख लेंगे। आफ्टर that जब इसको फिलिंग कर लिए तो इसका हम लोग वेट, वेट हम लोग इसका कंसिडर करेंगे, वेट कितना होगा with the help of weight balance. देखिए जब इसका वेट नापा गया तो इसका जो वेट मिला आपको 4.334 केजी में आया, लेकिन ध्यान रहे इसमें मोल्ड का वेट और एग्रीगेट का वेट दोनों ही है, ठीक है। बाद में इसके मोल्ड को हम लोग वेट ले लेंगे, मोल्ड खाली करने के बाद एग्रीगेट मोल्ड में फिर इस सारे एग्रीगेट को प्लेस करना है और इसे सही करने के बाद इस मोल्ड को हम लोग या तो यूटीएम में यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन या तो सीटीएम में कंप्रेसिव टेस्टिंग मशीन में इसको प्लेस करेंगे और उस पर हम लोग लोड अप्लाई करेंगे। लोड जो अप्लाई करने का होता है वो 4 टन पर मिनट के हेल्प से 10 मिनट तक लगातार लोड उस पर अप्लाई करते हैं एंड टोटल 40 टन का लोड हम उस पर अप्लाई करेंगे। ये हमारा सीटीएम मशीन है, CTM machine compressive testing machine. इसमें हम लोग इसके जो जैक है उसमें इसको हम लोग प्लेस कर रहे हैं। प्लेस करने के बाद जो लोडिंग आर्म है इसको हम लोग लोडिंग आर्म को उससे कनेक्ट करेंगे। लोड इसको यहाँ पे लोडिंग आर्म को इससे कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद से लोडिंग हम लोग अप्लाई करेंगे। देखिए इसको लोडिंग पैड को इसके साथ में हम लोग इसको कंटेक्ट में लाएं। Then इसके बाद हम लोग इस पर लोड अप्लाई करेंगे, लेकिन ध्यान रहे लोड अप्लाई करते समय आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि यह प्रॉपर टच में है कि नहीं है और यहाँ से एयर रिलीज नहीं होना चाहिए। मतलब इसको, अ, टाइट करने के बाद इस पर हम लोग लोड अप्लाई का जो प्रोसीजर है उसको हम लोग फॉलो करेंगे। कुछ सेट करने के बाद इसको हम लोग, अ, लाइन यहाँ से जो होगा कनेक्शन देंगे। और मोल्ड का, मोल्ड का जो वेट था, जो हम उस समय वो मोल्ड का वेट नहीं लिए थे, एग्रीगेट के साथ में इसका हमने वेट किया था तो आया था 4.334 केजी और सिर्फ मोल्ड का जो वेट लिए वो आ गया 1.350 केजी। यानी कि टोटल एग्रीगेट का वेट अगर निकालना होगा तो पहले वाले वेट में से इस वेट को घटा लेंगे तो आ जाएगा आपका two nine, two point nine eight four K G. जब आप इसको घटा लेंगे तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आपका आ गया टोटल एग्रीगेट। अब क्रश होने के बाद फिर से उसको सीविंग करेंगे। सीविंग करने के बाद जो हमारे पास में बचेगा रॉ मटेरियल, उस रॉ मटेरियल का भी हम लोग वेट करेंगे और वेट करने के साथ में जो हमारे पास डेटा आएगा उससे हम लोग फाइंड आउट करेंगे कि कितना हमारा इसका Crushing Test के लिए यूज हुआ एग्रीगेट की वैल्यू आई हुई है, ठीक है। तो सीव करने का जो साइज होता है वो 2.36 एम एम का होता है एंड एब्रेशन टेस्ट के लिए जब यूज करते हैं तो 1.77 एम का। तो ये डाटा आपको याद रखना होगा। तो इसका जब वेट कर लिए 1.350 केजी में आता है। इसके बाद हम लोग इस पर लोड अप्लाई करते हैं। मिडिल को फिक्स करने के बाद इस पर हम लोग लोड अप्लाई किए।
ठीक है, लोड अप्लाई करते समय यहाँ पर जो सीटीएम का जो रीडिंग होता है उसको ध्यान देना होगा कि रीडिंग हमारे पास में कितना जाना चाहिए। एक स्मॉल डिवीजन इसमें, एक छोटा डिवीजन जो होता है 5 किलो न्यूटन के बराबर होता है। टोटल लोड हमें अप्लाई करना है 400 किलो न्यूटन तक, यानी 40 टन तक। लेकिन यह अचानक से नहीं होता है, 4 टन पर मिनट का रेट से इसको लोड हम लोग, हम लोग इस पर अप्लाई करते हैं और टोटल लोड अप्लाई करना होता है 400 किलो न्यूटन का। जब इस पर लोड अप्लाई कर लेते हैं 400 तक इसमें लोड इसमें अप्लाई करेंगे। जैसे ही 400 तक यहाँ पर पहुंचेगा नीडल, उसको हम लोग यहाँ से लोड को रिलीज कर देंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे 400 न्यूटन का 400 किलो न्यूटन तक पहुंचा, उसके बाद इसको हमने बंद कर दिया स्विच को, एंड then इसके बाद से प्रेशर को रिलीज कर देंगे तो नीडल ये तुरंत अपने जीरो पोजीशन पर आ जाएगा। ठीक है, नीडल जीरो पोजीशन पे आ गया। देन इसको इसके बाद से हम रिमूव करेंगे एंड जो मोल्ड इसमें हम लोग लगाए हुए हैं इसको रिलीज करेंगे वहाँ से। मोल्ड रिलीज करने के बाद ये जो सिव देख रहे हैं इसमें से सारा एग्रीगेट को हम लोग बाहर निकालेंगे जो भी क्रश हुआ होगा, और सीविंग करके जितना भी क्रश हुआ पार्ट है उस सबको हम लोग अलग करेंगे। सारे पार्ट को हम लोग अलग किए। अलग करने के साथ में इसको हम लोग सीविंग करेंगे। देखिए सारा चीज़ को हमने अलग किया यहाँ से। अलग करने के बाद इसको सीविंग करेंगे। सीव का जो साइज होगा यहाँ पर 2.36 mm का साइज होगा। यहाँ से सीव करने के साथ में जो रॉ मटेरियल होगा, जो वेस्ट मटेरियल होंगे, जो ऊपर वाले, उसको हम लोग बाहर हटा देंगे और हमारा जो काम का मटेरियल होगा वो इसके सीव के पैन में है, उसी का हमने वेट लेना है। सीविंग करने के साथ में जो हमारे पास में बचा हुआ मटेरियल है उसको हम लोग एक साथ इकट्ठा करते चलेंगे। फाइनली हमारे पास में आ गया इसका डेटा और टोटल का हमने वेट कर लेना है, जो कि वेट आया है 1.036, ये केजी में आया है। तो ये टोटल जो वेट आप देख रहे हैं ये डस्ट के फॉर्म में, ये क्रश होने के बाद, क्रश होने के बाद ये आपका इतना मटेरियल बचा है। यानी टोटल जो आपके पास मटेरियल था, पहले था 4.334 केजी मोल्ड प्लस एग्रीगेट। मोल्ड का जब वेट किए तो 1.350 केजी में मोल्ड का वेट आया हुआ था। उसके बाद उसको हमने जब घटाया तो वैल्यू आ गया 1.948। 1.948 में से आपको इस वैल्यू को आपको, सॉरी 948 नहीं आएगा, 4.334, 1.036, 1.036 आपका इसका वेट आया है, तो आ जाएगा 2.984, 2.984 वैल्यू आ जाएगा। और 2.984 में से मतलब टोटल रॉ एग्रीगेट की जो वैल्यू आ जाएगी 2.948 आएगा, और उस 2.94 में से 1.036 को आप घटाएंगे तो आपको पता चलेगा कि हम W two minus W one होता है, ठीक है। डब्ल्यू टू हम मान रहे हैं वेट, कौन सा वेट, जो कि रॉ एग्रीगेट का वेट है, उसमें से जो क्रश हुआ पार्ट है उसको हमने यहाँ से घटाया और डिवाइड करेंगे 2.948 से। Then उस चीज़ को हम जब 1 में से माइनस करेंगे तो हमारे पास में जो वैल्यू मिल के आएगी वही कहलाएगा इसका क्रशिंग वैल्यू। कितना होगा क्रशिंग वैल्यू, तो इस पार्टिकुलर एग्रीगेट के लिए, इस पार्टिकुलर एग्रीगेट के लिए क्रशिंग वैल्यू जो आती है ये 34% आता है। और यह जो है सरफेस लेयर के लिए, सरफेस लेयर के लिए कंफर्टेबल नहीं है, क्योंकि सरफेस लेयर के लिए जो होना चाहिए क्रशिंग स्ट्रेंथ की वैल्यू वो 30% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन यह पार्टिकुलर जो एग्रीगेट है इसके लिए आ रहा है 34% का। तो इस चीज़ को हम लोग बेस लेयर में यूज कर सकते हैं, लेकिन सरफेस लेयर में यूज नहीं कर पाएंगे। तो ये था Crushing Test के लिए, जो कि स्ट्रेंथ के लिए हम लोग इसका यूटिलाइज करते हैं। इसमें से दो तीन चीज़ें आपको अगर ऑब्जेक्टिव, अ, क्वेश्चन की बात करें, ऑब्जेक्टिव अगर कुछ पूछते हैं तो दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है कि पहला सरफेस लेयर के लिए कितना होता है इसकी maximum value and, uh, base layer के लिए मैक्सिमम वैल्यू कितना होता है, और इस पर रेट ऑफ लोडिंग बहुत बार पूछा जाता है। रेट ऑफ लोडिंग जो होता है 4 टन पर मिनट के रेट से 10 मिनट तक अप्लाई करना होता है, ठीक है। क्रशिंग वैल्यू निकालने के लिए मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, आपका net weight of aggregate minus net weight of dust, जो ये डस्ट के फॉर्म में है, divide by net weight of aggregate, आप इसको डिवाइड कीजिएगा, जो वैल्यू आएगा उसको 1 में से घटाएंगे तो आपका यहाँ पर क्रशिंग वैल्यू को, क्रशिंग का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के क्लास में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट, अगले क्लास में कुछ अलग टेस्ट के साथ में, जैसे कि आपका अगर इम्पैक्ट टेस्ट होगा, एब्रेशन टेस्ट होगा, तो उसके साथ में हम लोग परफॉर्म करेंगे और फिर देखेंगे उसका कितना वैल्यू आता है। तो उम्मीद है आज का ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.